जय श्री राधे मित्रों, मैं किशोर पारिक किशोर और मेरे साथ मेरी धर्म पत्नी श्रीमती सुनीता पारिक। आज प्रातःकालीन भ्रमण के दौरान धर्मपत्नी सुनीता के साथ भ्रमण कर रहे थे। अचानक उन्होंने कहा कि आज सोमवार है, भगवान भोलेनाथ के दर्शन करा दीजिए किसी मंदिर में। मैंने कहा प्रकृति के कण कण में भोलेनाथ विराजमान है। अचानक मेरी नज़र एक वृक्ष के पत्तों के बीच में शिवलिंग पर पड़ी, उसके फूल पर पड़ी जो बिल्कुल शिवलिंग की आकृति का था। अचानक मेरे मुंह से निकला जय भोलेनाथ, हर हर महादेव। मैंने धर्मपत्नी का ध्यान उसकी ओर दिलाया, आकर्षित किया। लीजिए शिव जी ने दर्शन दे दिए। बेलपत्र की जगह आसपास पेड़ों के पत्ते वहां पर चढ़े हुए थे। परिंदों की चहचहाट में हमें ओम नमः शिवाय का जाप सुनाई दे रहा था। कोयल की कूक थी। हम दोनों रोमांचित हो गए। हमें रामायण की वह चौपाई याद आ गई, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन वैसी, जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। हम प्रसन्नता से हाथ जोड़कर शिव को नमन कर रहे थे। प्रभु की इस अद्भुत लीला के प्रति कृतज्ञता के भाव प्रकट करते हुए बहुत प्रसन्न चित्त मन से भोले बाबा के साक्षात दर्शन की स्मृतियों को हृदय में संजोए जय भोलेनाथ का उद्घोष करते हुए हम दोनों घर लौट आए। जय शिव शंकर, जय शिव लहरी भोलेनाथ। कैसी लगी आज की हमारे अनुभव?